अस्सलामुअलैकुम फ्रेंड्स, आज मैं आपको GT-1500 scanner के अंदर जो वर्टिकल लाइंस आती हैं इस एरर को कैसे रिमूव करते हैं इसका तरीका बताऊंगा। ये हमारे पास epson का GT-1500 scanner है, ये देखें। अब हम इसके फीडर के अंदर पेज दे के इसका जो स्कैनिंग रिजल्ट है वो हम चेक करेंगे। ये अब हम डॉक्यूमेंट को स्कैन करने लगे हैं। ये देखें scanner स्कैन कर रहा है। ये इसने स्कैन कर लिया है। अब हम इसका रिजल्ट चेक करेंगे। ये देखें, ये वर्टिकल लाइन इसके स्कैन डॉक्यूमेंट के अंदर आ रही है। इसको ठीक करने के लिए हम scanner को खोलेंगे। ये नीचे इसके स्क्रू हैं, स्क्रू ड्राइवर की मदद से हम इसको खोलेंगे। वीडियो को देखने के साथ साथ आप मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें ताकि जो लेटेस्ट अपडेट हैं वो आपको मिल सके। ये हम इसके स्क्रू खोल रहे हैं। अब इसका जो कवर है वो हम खोल लेंगे। ये लॉक लगे हुए हैं जो हम खोल रहे हैं। ये हमने बड़े आराम से खोलना है ताकि इसके जो लॉक हैं वो ना टूटें। ये हमने अपर एरिया इसका रिमूव कर लिया है तकरीबन।
ये रिमूव करने के बाद हम जो इसका स्कैनिंग यूनिट है उसको खोलेंगे। तो हमने नहायत ही मोहतात होकर खोलना है ताकि इसके अंदर कोई डैमेजेस ना हो। आराम से हमने इसको खोलना है। ये देखें, ये इसके अंदर लेंस लगे हुए हैं। हमने इन लेंस को साफ़ करना है। ये देखें, ये हम लेंस को साफ़ कर रहे हैं। इस पूरे यूनिट को साफ़ करने के बाद हम इसको इसी तरह वापस बंद कर देंगे और इसके जो स्क्रू हैं वो हम लगा देंगे। ये हमने देख लें कितनी आसानी से इसका जो स्कैनिंग यूनिट है वो हमने साफ़ कर लिया है। अब scanner को बंद करके हम इसका जो टेस्ट है वो लेंगे ताकि इसकी जो आउटपुट है वो हमें पता चल सके कि हमारा scanner ठीक हो गया है या नहीं। ये अब हम इसको स्कैनिंग की कमांड देंगे। ये देखें, ये scanner ने डॉक्यूमेंट जो है वो स्कैन कर लिया है। अब हम इसका जो आउटपुट रिजल्ट है वो हम स्क्रीन पर चेक करेंगे। ये देखें, ये जो वर्टिकल लाइन थी वो बिल्कुल रिमूव हो गई है और जो हमारा scanner है वो बिल्कुल ओके हो गया है। ये देखें।
If you like my video, like it and subscribe my channel. Thank you.